Welcome back friends, this is current affairs funda. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मार्च मंथ के टॉप Current Affairs की। ये हमारा first week का part2 होगा। इससे पहले हमने 35 क्वेश्चन first वीक में डिस्कस किए थे, वो हमारा first पार्ट था। आज ये first week का ही part2 है। इसमें दोस्तों हम 30 क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे। तो टोटल एक वीक में हमने 65 क्वेश्चंस अचीव किए और ये आपके एग्जामिनेशन के लिए हाईली इंपॉर्टेंट है, तो आप इनको एक बार देखते रहें। और जो इसका पीडीएफ वर्जन है वो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वहां पर आप डाउनलोड कर सकते हैं। जो लोग पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं वो इस चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर आप ये वीडियो देखते हैं तो आपको कंप्लीट बैकग्राउंड डिटेल भी मिलेगी और साथ में आप 2 से 3 क्वेश्चन एक्स्ट्रा भी बना सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके अपने डाउट जरूर पूछें और साथ में इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। सबसे पहला जो क्वेश्चन है इसमें कहा गया है which state government has recently give official language status to endangered tribal language Kurukh. अभी हाल ही में वो कौन सा राज्य सरकार है जिसने ऑफिशियल लैंग्वेज का स्टेटस दे दिया गया है? एक ट्राइबल लैंग्वेज है जिसको इंडेंजर्ड भी कहा जाता है। इंडेंजर्ड का मतलब दोस्तों होता है विलुप्त होती हुई जो आदिवासियों की लैंग्वेज होती है जिसका नाम है कुरुख। तो इसको ऑफिशियल लैंग्वेज दिया है वेस्ट बंगाल ने। ठीक है, एक चीज आपको बताना चाहूंगा कि ये जो इंडेंजर्ड की बात यहां पर की जा रही है, इंडेंजर्ड ट्राइबल लैंग्वेज, तो ये दोस्तों यूनेस्को ने इसको स्टेटस दिया था कुरुख लैंग्वेज को, क्योंकि जो चीजें विलुप्त होती हुई हैं उनके साम्राज्य को एक तरह से बचाया जा सके या फिर उनका वर्चस्व को बरकरार रखा जाए ताकि आने वाली पीढ़ी भी उनको जान सके। इस वजह से ही इनको यूनेस्को ने इंडेंजर्ड जो है इस, अ, लिस्ट में घोषित किया था। ओके, सेकंड क्वेश्चन की यहां पर बात की जाए, इसमें कहा गया है which airport has been renamed as a N T Rama Rao Amaravati airport. इनका पूरा नाम है नंदामुरी तराका रामा राव अम, ये अमरावती एयरपोर्ट। तो अभी हाल ही में क्या हुआ कि विजयवाड़ा का जो एयरपोर्ट है इसका नाम ये चेंज कर दिया गया। ठीक है, यहां पर आपको दो चीजें नोट डाउन करने की जरूरत है। पहले तो आपको एन टी आर के बारे में जानना जरूरी है। दोस्तों अगर बात की जाए कि नंदामुरी तराका रामा राव, इनको एन टी आर के नाम से जाना जाता है और ये इंडियन एक्टर भी हैं, फिल्म मेकर भी हैं और पॉलिटिशियन भी हैं, जिन्होंने आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर के तौर पर भी काम किया है। तो ये चीज़ आप नोट डाउन कर सकते हैं। 3, अ, टर्म्स तक ये रहे, तो ये भी आप नोट डाउन कर लें। और साथ में दोस्तों तिरुपति एयरपोर्ट है, इसका भी नाम चेंज कर दिया गया, अब इसको श्री वेंकटेश्वर एयरपोर्ट के नाम से जाना जाएगा। तो दो चेंजेस हुए, दोनों आप यहां पर नोट डाउन कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहां पर बात की जाए, इसमें कहा गया है which state government has launch Tirth Darshan scheme for senior citizen. जो सीनियर सिटीजन लोग हैं उनके लिए तीर्थ दर्शन एक स्कीम है, वो कौन सी सरकार ने लॉन्च की है ये आपको बताना है।
तो ये दोस्तों हरियाणा सरकार ने लॉन्च की। इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि ऐसे जो सीनियर सिटीजन हैं जो बीपीएल बात की जाए बिलो पॉवर्टी लाइन फैमिलीज में आते हैं, इस लाइन इस फैमिली को बिलोंग करते हैं, बीपीएल कैटेगरी में आते हैं, तो उनके लिए तीर्थ दर्शन नाम का एक प्रोग्राम है, ये स्टेट गवर्नमेंट का प्रोग्राम है हरियाणा का, और उसने इसको लॉन्च किया है। ओके, तो इसमें क्या है कि जो 60 इयर्स के एबव के लोग हैं तो इनका टोटल जो, जो भी दर्शन कराया जाएगा भारत दर्शन इनको, तो उसका जो भी खर्चा होगा वो कौन, आ, उसको वो खर्चा जो होगा वो हरियाणा सरकार के ऊपर आएगा। ओके, दूसरी यहाँ पर एक और बड़ी खबर ये है कि हरियाणा की जो स्टेट गवर्नमेंट है इसने दो हेल्थ इंस्टीट्यूट जो है उनके नाम भी रखे हैं, after Pandit Deendayal Upadhyay medical university at Kauttal and medical college named after Kalpana Chawla in Karnal district. तो ये दो बड़े चेंजेस हुए हैं। अब बात की जाए कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज की, तो ये दोस्तों अगले मंथ में इनॉग्रेटेड होगा, और पंडित दीनदयाल उपाध्याय मेडिकल यूनिवर्सिटी ये विलेज कौटिल में होगी। ठीक है, तो ये दोनों चीज़ें आप नोट डाउन कर लें, ये दो नए माइलस्टोन भी साथ में हरियाणा में हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, इसमें कहा गया है which telecom operator has signed an agreement with Millicom International Cellular to combine their operations in Ghana. आपको बताना है कि वो कौन सा टेलीकॉम ऑपरेटर है, वो कौन सी टेलीकॉम की कंपनी है, मोबाइल की कंपनी है जो नेटवर्क प्रोवाइड कराती है, उसने भी एक एग्रीमेंट साइन किया है, ठीक है, घाना के साथ, घाना में ऑपरेशंस के लिए। तो उस कंपनी का केवल आपको नाम बताना है, तो दोस्तों वो है एयरटेल। डायरेक्टली आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, लेकिन घाना की बात आई है तो घाना के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। घाना की कैपिटल है एक्रा और करेंसी है वहां पर घानियन कैडी, और वहां के प्रेसिडेंट कौन है, नाना एकुफो एडो। ठीक है, ये इनके नाम दोस्तों नोट डाउन कर लें। अगले क्वेश्चन में कहा गया है which state has achieved the maximum number of registrations under the GST। अभी क्या है कि जीएसटी में रजिस्ट्रेशंस हो रहे हैं कॉर्पोरेट्स के, तो वो कौन सा स्टेट है जिसने सबसे ज्यादा मतलब कि मैक्सिमम रजिस्ट्रेशंस किए, या फिर जो जीएसटी में रजिस्ट्रेशंस हैं उसमें स्टेट ने टॉप किया है। तो दोस्तों ये किसने किया है, केरला ने। तो ये आप डायरेक्टली यहां पर नोट डाउन कर लें। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहां पर पूछा गया है who is the author of the book the secret diary of Kasturba. एक ये, अ, गांधी जी की जो वाइफ थी कस्तूरबा, ठीक है, उनके बारे में ये बुक है, उनकी लाइफ के बारे में। तो इस बुक की ऑथर कौन है ये आपसे पूछा गया है, तो ये है नीलिमा डेलिमा आधार। ये first वाला ऑप्शन हमारा राइट है। ठीक है, तो ये क्या है कि जो कस्तूरबा जी की लाइफ थी, और ये father of the nation Gandhi ji को कहा जाता है, मोहनदास जी, मोहनदास करमचंद गांधी, तो उनकी वाइफ की लाइफ के बारे में ये कंप्लीटली ये बुक लिखी गई है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, इसमें कहा गया है which state would supply an additional 60 megawatt of electricity to Bangladesh. वो कौन सा स्टेट है जो एडिशनल 60 मेगावाट जो इलेक्ट्रिसिटी है वो बांग्लादेश को देगा? तो ये त्रिपुरा, ठीक है, त्रिपुरा जो स्टेट है ये ऐसा होगा। इसके बारे में कुछ डिटेल भी आप नोट डाउन कर लें। India is going to supply additional 60 megawatt power from its ONGC Tripura power plant to Bangladesh, ठीक है। और ये एग्रीमेंट अभी हुआ है भारत और बांग्लादेश के, इसके तहत ही ये काम किया जाएगा। ओके, नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन की बात की जाए, इसमें कहा गया है who has won the men's singles title of the 2017 Dubai duty free tennis championship. आपको बताना है कि ये जो खिताब है इसमें किसने जीता, तो ये जीता है दोस्तों एंडी मुरे ने, ठीक है। डायरेक्टली क्वेश्चन यहाँ से बनता है। ओके, और दूसरी चीज क्या है कि वेन्यू क्या था, वेन्यू था यूएई, ठीक है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में था ये। और ये कहाँ के खिलाड़ी हैं ये आपको पता होगा, ब्रिटिशर्स हैं, ब्रिटिश के हैं, ठीक है। तो ये डायरेक्टली क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं, इसलिए आप इसको नोट डाउन कर लें। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पर ये बन सकता है कि who is the author of the book numbers do lie 61 hidden cricket stories, ठीक है। तो ये बुक जो है ये क्रिकेट से रिलेट करती है और ये बुक किसने लिखी, तो ये बुक दोस्तों लिखी है आकाश चोपड़ा ने, ठीक है। ये आकाश चोपड़ा जो है ये फॉर्मर क्रिकेटर्स हैं और ये भारत के लिए खेलते थे, तो यही इसके ऑथर हैं। तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, फाइन। तो ये दोस्तों आप नोट डाउन कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करी जाए, इसमें कहा गया है India's tallest tricolour largest flag inaugurated recently at which place. देखो भारत का सबसे ऊंचा जो ट्राई कलर है तो ये कहां पर अभी हाल ही में फहराया गया, ये आपको बताना है। तो ये दोस्तों अटारी बॉर्डर पर फैला गया। अब इससे जुड़ी कुछ खबरें महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, वो आप नोट डाउन कर लें। जैसे बात की जाए कि इसकी हाइट या विड्थ का मेजरमेंट मैं आपको बताना चाहूँगा। ओके, तो अगर बात की जाए लेंथ वाइज तो ये कितना है, 110 मीटर लेंथ है, और इसकी जो विड्थ है वो कितनी है, 24 मीटर, ठीक है। ये इसके पैरामीटर्स हैं। ओके, और टोटल जो वेट है वो कितना है, ये है 55 टन वेट ये है। और साथ में दोस्तों इसमें टोटल कॉस्ट कितना आया, ये आया 3.50 करोड़ रुपीस, इतना कॉस्ट इस पर आया है। पोल की भी जो है मेजरमेंट है वो इसमें शामिल है। आप ये मत सोचना कि ये कैसे 55 टन जो है इसका हो सकता है। ओके, तो ये सारे इसके इसका एक स्ट्रक्चर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में दोस्तों बात की जाए, इसमें कहा गया है which city has ranked best city in urban governance survey. अभी हाल ही में क्या हुआ कि अर्बन गवर्नेंस सर्वे हुआ है और इसमें वो कौन सा शहर है जिसने टॉप कर दिया, ये आपको बताना है। तो ये क्या है, तिरुवनंतपुरम ने। ओके, डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाएगा। और इसके बाद क्या है, पुणे और कोलकाता आते हैं, तो ये भी आप नोट डाउन कर लें। और दोस्तों 2015 में भी इसकी first रैंक आई थी, तो ये भी एज यूजुअली टॉप कर रहा है ऑलरेडी।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें कहा गया कि ईटी मनी, अभी मैं आपको बताऊंगा कि ईटी मनी है क्या। बेसिकली ईटी मनी ने एक टाई अप किया है, वो आपको बताना है कि वो कौन सा लाइफ इंश्योरेंस कंपनी जिसके साथ में टाई अप किया है कि अब ये डेटा लेड इंश्योरेंस पॉलिसी जो है इसको भी लॉन्च करने वाला है। ओके, तो ये किया है एच डी एफ सी लाइफ के साथ में। अब देखो ईटी मनी किसका प्रोडक्ट है ये भी आपको पता होना चाहिए। ये दोस्तों टाइम्स ग्रुप का ही है प्रोडक्ट, ठीक है। और दूसरी चीज़ क्या है, ये एक तरह से कह सकते हैं कि इंडियाज फाइनेंस ऐप है। ओके, तो अब ये इंश्योरेंस पॉलिसी को भी डील करने वाला है और इसने एच डी एफ सी लाइफ के साथ में ये किया है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों बात की जाए, इसमें कहा गया है where is the capital of Ukraine. आपको बताना है कि यूक्रेन की कैपिटल कहाँ पर है। तो यूक्रेन की कैपिटल है कीव। अब ये खबर में क्यों आया, मैं आपको बताना चाहूँगा कि यूक्रेन का एक रीजन जो है अब वो क्या है कि जो रसिया की रबल करेंसी है उसको यूज करेगा। ओके, तो यहाँ पर आप नोट डाउन कर लें, यूक्रेन सेल्फ प्रोक्लेम्ड एक प्लेस है जिसका नाम है लुहांस्क पीपल्स रिपब्लिक। तो ये ईस्टर्न यूक्रेन है और अब ये यूज करेगा रसिया की रबल करेंसी को। ओके, रसिया की जो करेंसी है उसका नाम है रबल, उसको यूज करेगा एज अ ऑफिशियल करेंसी, लेकिन साथ में यूक्रेनियन जो हेरेबनिया उसकी करेंसी है यूक्रेन की, वो भी वहां पर यूज होगी। तो यहाँ पर आपने दो चीजें नोट डाउन कर ली। तो कैपिटल हमने आपको बता दिया, करेंसी जो है यूक्रेन की करेंसी की बात हो रही है, तो ये है दोस्तों हेरवेनिया और वहां के प्रेसिडेंट हैं पेट्रो पोरोशेंको। ओके, लेकिन क्या है कि अब वो रसिया की रबल वो भी यूज होगी इस प्लेस पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर अगर बात की जाए, इसमें कहा गया है the state government of Punjab and which state have signed an agreement to fast track the completion of Shahpur Kandi dam project on Ravi river in Chandigarh. आपको ये बताना है कि पंजाब की गवर्नमेंट और वो दूसरी कौन सी गवर्नमेंट है जिसने अभी हाल ही में एक उनके बीच में एग्रीमेंट हो गया है, क्योंकि ये दो साल से प्रोजेक्ट लटका हुआ था। इसमें क्या है कि शाहपुर कांडी डैम जो है ये रावी नदी पर बनाया जा रहा है, तो ये दो स्टेट की हेल्प से बन रहा है। तो इसमें आपको बताना है कि दूसरा स्टेट वो कौन सा है। तो दूसरा स्टेट है दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर। ओके, तो पंजाब और जम्मू एंड कश्मीर जो है अब दो साल के बाद इनका सेटलमेंट हो गया है। ओके, तो अब ये दो साल का हॉल्ट था इस प्रोजेक्ट में, तो अल्टीमेटली अब ये स्टार्ट हो गया है जम्मू एंड कश्मीर और पंजाब। ठीक है, तो ये आप नोट डाउन कर लें। आपसे एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि शाहपुर कांडी डैम जो है वो कहाँ पर है, तो ये दोस्तों रावी नदी पर, रावी रिवर। ओके, अगले क्वेश्चन की बात की जाए, इसमें कहा गया है Cognizant acquire which country based digital firm Brilliant Services. ठीक है, आपको ये बताना है कि कॉग्निजेंट ने अभी हाल ही में एक्वायर किया है, डिजिटल फर्म है ब्रिलियंट सर्विस, तो ये कहाँ की कंपनी है आपको ये बताना है। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा कि कॉग्निजेंट जो है ये अमेरिकन मल्टीनेशनल कंपनी है और जो ब्रिलियंट सर्विसेज जो है इसको एक्वायर किया है तो ये दोस्तों जापान की कंपनी है। ओके, तो ये दो चीजें आप नोट डाउन कर लें, कॉग्निजेंट यूएसए और ब्रिलियंट सर्विसेज ये है आपकी जापान की।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, इसमें कहा गया है which state cabinet has declared Sanskrit as a compulsory subject up to class 8। अभी कौन से स्टेट की कैबिनेट ने हाल ही में डिक्लेरेशन दे दिया है कि अब संस्कृत जो है वो कंपलसरी सब्जेक्ट होगा क्लास 8 तक। ओके, तो ये कहा गया है असम की कैबिनेट गवर्नमेंट में। ओके, तो अभी वहां पर एक कैबिनेट मीटिंग थी असम की गवर्नमेंट में, और वहां के चीफ मिनिस्टर कौन है? सर्बानंद सोनोवाल। ये आप नाम नोट डाउन कर लें, ठीक है। तो असम में ये बात कही गई। ओके, अब ऐसा क्यों किया कि गवर्नमेंट जो है उसने डिसाइड किया है कि वो प्रमोट करेगी कंप्यूटर एजुकेशन को भी साथ में और इस चीज़ के लिए भी, ठीक है। और इसके लिए जो दो सब्जेक्ट हैं इन पर बहुत ज़्यादा फोकस किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, इसमें कहा गया which company has become the new team sponsor for the Indian cricket. अभी क्या है कि इंडियन क्रिकेट के लिए अभी एक नई कंपनी है, वो अब स्पॉन्सरशिप उसको दे दी गई है। तो उस कंपनी का नाम क्या है? ओप्पो, ठीक है। अब ओप्पो के जो है लोगो है वो टी शर्ट पर लगा आएगा, क्योंकि अभी हाल ही में क्या हुआ कि जो स्टार इंडिया है इसको रिप्लेस कर दिया है, तो अब ओप्पो का आएगा, ठीक है। ये आप नोट डाउन कर लें और ये अगले 5 साल के पीरियड्स के लिए ये स्पॉन्सर्स रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए दोस्तों, इसमें कहा गया है which city to host the national conference on Jal Kranti Abhiyan. आपको बताना है कि जल क्रांति अभियान के ऊपर अभी नेशनल कॉन्फ्रेंस जो हुई वो कहां पर हुई, तो ये हुई दोस्तों न्यू दिल्ली में। तो आइए कुछ इससे जुड़ी खबर देख लेते हैं। इसमें क्या है कि जो हमारे यहाँ की वाटर रिसोर्स मिनिस्टर हैं उमा भारती जी, इन्होंने इसका इनोग्रेशन किया, तो आप ये भी साथ में नोट डाउन कर लें, वाटर रिसोर्स मिनिस्टर, तो ये कौन है? उमा भारती जी। ओके, और इन्होंने इसका इनोग्रेशन किया कहाँ पर? न्यू दिल्ली में, ठीक है। ये आप दोस्तों नोट डाउन कर सकते हैं। और अगर बात की जाए कि लगभग इसमें 700 पार्टिसिपेंट्स थे जिन्होंने जो डिफरेंट डिफरेंट फील्ड से आते हैं, जैसे कि फार्मर्स और पंचायत मेंबर्स, एनजीओज, स्टूडेंट्स, जिन्होंने इस कॉन्फ्रेंस को अटेंड किया। अगले क्वेश्चन की बात की जाए, इसमें कहा गया है who has won the 2017 ATP Mexico Open tennis tournament in men singles. देखो मेन सिंगल्स में अभी जो 2017 ATP Mexico Open tennis tournament हुआ है, आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि मैक्सिको ओपन टेनिस टूर्नामेंट के मेन सिंगल्स में किसने खिताब जीता, तो ये दोस्तों जीता है सैम क्योरी ने। अब आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये किस कंट्री के हैं, तो ये है यूएस के। ओके, तो अब इससे जुड़ी बहुत सारी न्यूज मैं आपको यहाँ पर एक बार में दे रहा हूँ कि मेन सिंगल्स की बात की जाए तो सैम क्यूरी यूएस के, और इन्होंने हराया किसको? राफेल नडाल स्पेन को। और वुमेन सिंगल्स की बात की जाए तो लेसिया इन्होंने जीता है यूक्रेन की और इन्होंने किसको हराया? क्रिस्टियानिया, ये फ्रांस की हराया, ठीक है। अब मेंस डबल्स की और वुमेन्स डबल्स की। अब डायरेक्टली क्या है कि कभी-कभी क्वेश्चन आपको मेंस सिंगल से ज़्यादा पूछ लिया जाता है और जो बड़े खिलाड़ी हैं, अब कभी यही, यही पूछ लिया जाता है कि राफेल नडाल जो है वो किस कंट्री के हैं। अब ये मेन सिंगल जीता है तो ये न्यूज़ बन सकती है, तो इसलिए आप इसको साथ में नोट डाउन जरूर कर लें। एटलीस्ट आपको नाम तो याद रहेगा, अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आया तब आप आसानी से दोस्तों बना सकते हैं। अगले क्वेश्चन की बात की जाए, इसमें कहा गया है who has won the third consecutive Brazil Open tennis title. आपको बताना है कि अभी हाल ही में, अ, लगातार तीसरी बार जो है वो ब्राजील ओपन टेनिस टाइटल जो है वो किसने जीता? तो ये जीता है पेब्लो क्यूनस ने, ठीक है। अब ये किस कंट्री के हैं ये भी आप नोट डाउन कर लें, तो ये है उरुग्वे, ओके। तो उरुग्वे के स्पोर्ट्स पर्सन हैं और उन्होंने third consecutive Brazil Open title जीता है और किसको हराया? स्पेन के अल्बर्ट, इनको हराया, ओके। तो ये दोस्तों न्यूज़ आप नोट डाउन कर लें। अगली न्यूज़ की अगर मैं बात करूं, इसमें कहा गया है the Copernicus earth observation programme has created by the. आपको बताना है कि ये जो कॉपरनिकस अर्थ ऑब्जर्वेशन प्रोग्राम है ये किसके द्वारा क्रिएट किया गया है, ये आपको बताना है। तो ये दोस्तों यूरोपियन यूनियन का प्रोग्राम है। इसके बारे में मैं आपको थोड़ी सी व्यू बताना चाहूँगा कि इस प्रोग्राम का एम क्या है। इस प्रोग्राम का एम है कि प्रोवाइड करना real time global environment data को। बेसिकली क्या है कि यूरोपियन यूनियन ने अभी हाल ही में फिफ्थ सैटेलाइट जो है वो इस प्रोग्राम की लॉन्च की और इसका फ़ायदा क्या मिलेगा? इसका फ़ायदा ये मिलेगा कि जो फार्मर्स हैं या फिशर्समैन हैं और जो लैंड और सी मैप्स को यूज़ करते हैं तो उनके पास में basically real time global environment data आएगा, तो उससे उनको फ़ायदा मिलेगा, ओके। अगले क्वेश्चन की हम अगर बात करें, इसमें कहा गया कि prime minister Narendra Modi has dedicated to the nation a petrochemical complex of ONGC Petro Additions Limited in which state. आपको बताना है कि अभी हाल ही में प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी ने, आ, राष्ट्र के लिए समर्पित किया है पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स जो ओएनजीसी का है। तो ये आपको बताना है कि किस, अ, राज्य में, अ, किया है, तो ये किया है दोस्तों गुजरात में, ओके। डायरेक्टली क्वेश्चन आपका यहाँ से ही बनेगा, तो आप इसको नोट डाउन कर लें, ओके। इस क्वेश्चन की बात की जाए दोस्तों, इसमें कहा गया कि union cabinet gave ex post facto approval to the MOU between India and which another country for services in the field of energy management and conservation. अब देखो एनर्जी मैनेजमेंट एंड कंजर्वेशन की बात की गई है इस फील्ड में भारत के साथ में, और वो दूसरा कौन सा देश है जिसके बीच में एक एमओयू हुआ है, एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग ये साइन हुआ है। तो ये हुआ है दोस्तों यूएई के साथ में। अब यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कि जो एमओयू हुआ है ये भारत की नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल है एनपीसी, और यूएई की है एआई, मतलब कि एतिहाद एनर्जी, ओके।
ये सर्विसेज जो है इसके बीच में हुआ है। और यहीं पर अगर बात की जाए कि कैपिटल क्या है यूएई की, तो ये अबू धाबी, और करेंसी क्या है यूएई की, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स दिरहम। ठीक है, डायरेक्टली आप दिरहम को नोट डाउन कर लें। और प्रेसिडेंट क्या है, कौन है यूएई के, ये खलीफा बिन जैयद अल नहयान। ठीक है, ये क्वेश्चन आपसे दोस्तों पूछा जा सकता है। अगले क्वेश्चन की बात की जाए, इसमें कहा गया है कि Indian cabinet gave approval to MOU on renewable energy between India and which country. मैंने आपको बताया था कि रिन्यूएबल एनर्जी क्या है, जैसे कि वाइंड पावर, ठीक है, सोलर पावर, ये क्या है, रिन्यूएबल एनर्जी है। ओके, तो अभी क्या हुआ है कि एक एमओयू साइंड हुआ है दो देशों के बीच में, इसमें तो ये क्या कंट्री का नाम आपसे पूछा जाएगा, तो ये पुर्तगाल के साथ में हुआ है। ओके, तो आप इसको नोट डाउन कर लें, फाइन। अब पुर्तगाल से जुड़ी खबर की बात की जाए तो कैपिटल क्या है पुर्तगाल की, ये लिस्बन, और करेंसी है यूरो, और प्राइम मिनिस्टर है एंटोनियो कोस्टा। तो ये दो से तीन चीजें जो है इसको भी साइड में आप नोट डाउन कर लें। ओके, और ये, ये एमओयू जो साइंड हुआ है इसका मेन एम है कि प्रमोट करना bilateral technical cooperation on new and renewable issues. Okay, अगला क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें कहा गया है name the playback singer who created a new world record by playing the maximum number of songs in the shortest time, 5 hours on Gayatri Veena. आपको बताना है कि उस प्लेबैक सिंगर का नाम जिसने अभी रिकॉर्ड बना दिया, मैक्सिमम नंबर ऑफ सॉन्ग जो है वो ये जो इक्विपमेंट आपको दिख रहा है ये बीना है। ओके, तो गायत्री बीना पर 5 घंटे लगातार जो है एक इस टाइम में मैक्सिमम जो नंबर ऑफ सॉन्ग्स हैं वो यहाँ पर इसमें प्ले हुए। ओके, तो ये केरला की प्लेबैक सिंगर है जिनका नाम है बेलकॉम विजयलक्ष्मी। तो ये आप first वाला ऑप्शन जो है ये राइट आंसर है, आप इसको चूज कर लें। दूसरी चीज बताना चाहूंगा मैं, ये, ये एक सिंगल स्ट्रिंग म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है जिसको हम कहते हैं गायत्री बीना। ओके, और इन्होंने दोस्तों रिकॉर्ड 69 सॉन्ग्स जो हैं ये 5 आवर्स के अंदर ये जो है यहाँ पर इवेंट में हुए। ओके, अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो इसमें कहा गया है which bank has launched a new facility to enable its employees to work from home. वो कौन सी बैंक है जिसने अभी हाल ही में एक ऐसी फैसिलिटी जो है वो इनेबल कर दी कि अब जो उसके एम्प्लॉय हैं वो वर्क फ्रॉम होम मतलब घर बैठकर भी काम कर सकते हैं। ओके, तो ये किया है state bank of India. Okay, और ये जो भारत की लार्जेस्ट लेंडर है, ठीक है, तो आप ये भी, अ, आपको पता ही होगा, आई होप स्टेट बैंक ने ये किया है। ओके, तो इससे ऐसा क्यों किया गया? अब देखो कि बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी का यूजेस भी हो रहा है और टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट के ही तौर पर अगर कोई, अ, नहीं आ सकता या फिर कुछ और इश्यूज हैं तो इसके, अ, तहत क्या है कि एम्प्लॉय जो है वो वर्क फ्रॉम होम भी कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात की जाए, इसमें कहा गया है द इंटरनेशनल योगा फेस्ट जिसको कहते हैं आई बाई एफ, ये जो है किस सिटी में बिगिन हुआ ये आपको बताना है। तो ये न्यू दिल्ली में। ओके, दो दिवसीय था ये, ओके। और जो हमारे यहाँ के इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर हैं वेंकैया नायडू, इन्होंने इसको इनोग्रेट किया। कहाँ पर? ताल कटोरा स्टेडियम न्यू दिल्ली में, ओके। एक चीज और ध्यान रखना कि जो ये इंटरनेशनल योगा डे की अगर बात की जाए, इंटरनेशनल योगा डे, तो ये तो आई होप आपको याद भी होगा, 21 जून, ठीक है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है किसी भी फॉर्मेट में रिलेट करके। नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों बात की जाए, इसमें कहा गया है which state government will organise the first of its kind tulip festival. आपको बताना है कि तुलिप जो फेस्टिवल है ये कौन सा स्टेट गवर्नमेंट जो है वो first टाइम जो है इसको ऑर्गेनाइज करने जा रहा है, ओके। तो ये है जम्मू एंड कश्मीर का, तो आप इसको याद कर लें। और ये 15 दिन का एक मेगा तुलिप फेस्टिवल होगा जिसको हम कह सकते हैं कि बाहर कश्मीर, बात की जाए स्प्रिंग इन कश्मीर, ओके। तो ये भी आप नोट डाउन कर लें, बाहर ए कश्मीर, इसके अंतर्गत ही इसको लॉन्च किया गया है, ओके। अगले क्वेश्चन की दोस्तों बात की जाए, इसमें कहा गया है which country to house the 10th international conference on theory and practice of electronic governance, ICEGOB। बात की जाए international conference on theory and practice of electronic governance, तो ये जो है वो कौन से देश ने 10th इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस इसका आयोजन किया? तो ये किया दोस्तों भारत ने, इंडिया ने, ओके। अब इससे जुड़ी कुछ खबरें, इसको भी आप नोट डाउन कर लें। तो बात की जाए कि 3 दिवसीय इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस जो है ई गवर्नेंस के ऊपर, ये भी हाल ही में हुई और इसका इनॉग्रेशन किसने किया? Minister of electronics and IT law and justice, जिनका नाम है रविशंकर प्रसाद जी, न्यू दिल्ली में किया। अब क्वेश्चन आपका यहाँ की थीम से पूछा जाएगा, ये आप नोट डाउन कर लें। थीम बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जो लास्ट की दो लाइन है ये बहुत ही जरूरी है। Building knowledge societies from digital government to digital empowerment, ये थीम है। क्योंकि कभी भी क्या है कि जो इवेंट होती है या तो उस ये पूछा जाता है कि ये इवेंट कहाँ पर हुई और दूसरी चीज इस इवेंट की थीम क्या थी। ये की क्वेश्चंस होते हैं किसी भी तरह के एग्जामिनेशन में। नेक्स्ट जो है ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें कहा गया the international women's day is observe every year on a which date. हर एक वर्ष इंटरनेशनल वुमेन्स डे मनाया जाता है। तो ये दोस्तों किस तारीख को मनाया जाता है ये सभी को पता होगा कि 8 मार्च को मनाया जाता है। लेकिन क्वेश्चन आपसे ये नहीं पूछा जाएगा, क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि थीम क्या है इसकी, ओके। तो थीम है बी बोल्ड फॉर चेंज, ये आप नोट डाउन कर लें। जो इंटरनेशनल वुमेन्स डे की थीम है वो ये है, क्योंकि क्वेश्चन आपका यहां से पूछा जा सकता है, ये काफी इंपॉर्टेंट है, ओके। तो ये दोस्तों आपसे पूछा जा सकता है, फाइन। और यूएन वुमेन्स थीम क्या है ये 2017 की, ये भी आप नोट डाउन कर लें। Women in the changing world of work, planet 5050 by 2030, ये मैं यहाँ पर नोट डाउन कर दे रहा हूँ, ठीक है। ये आप दोस्तों नोट डाउन कर लें, women in the changing World of work planet 50-50 by 2030, ठीक है। और इसी कैंपेन के साथ में एक हैशटैग चल रहा था, be bold for change. Okay, basically theme ये है हमारी, और जो हैशटैग क्या चल रहा था, बी बोल्ड फॉर चेंज, इस हैशटैग के साथ में इस, अ, जो है, अ, इंटरनेशनल वुमेन्स डे जो है इसको सेलिब्रेट किया गया। ओके, तो ये दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो थीम है ये है women in the changing world of work planet 50-50 by 2030। Theme के बारे में आपको ये नोट डाउन करना है। और जो हैशटैग चला है इस कैंपेन का नाम क्या दिया गया, be bold for change. I hope आपको अब क्लियर हो गया होगा दोस्तों। अगली वीडियो में हम कुछ अदर क्वेश्चंस के साथ आपसे मिलेंगे, तो लोगों पर क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। ट्विटर पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पर आप इस लिंक से फॉलो कर सकते हैं। जो पीडीएफ डाउनलोड करेंगे वो इस लिंक पर डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक इसका दिया हुआ है। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और शेयर जरूर करें। Thank you friends, have a good day.